जिद, पागलपन, बेचेनी, पैशन जरूरी है Madness is needed बहुत ज्यादा जरूरी है किसी भी चीज की जिद करना क्योंकि सपने और जिद में एक बहुत बड़ा फर्क होता है सपने आखें खुलने के साथ ही तूट जाते हैं और जिद वो होती है जो लक्ष की ओर ले जाती है आज हम उसकी बात करेंगे बहुत सारे लोगों ने बोला कि सर कुछ पैशन के बारे में कुछ जिद हम कैसे अपने गोल तक पहुँचे हम कैसे किसी चीज़ को अच्छीव करें कुछ आज़े पागलों की बात करेंगे जिनने अपनी जिद के कारण इस दुनिया में अपने आपको दूसरों से बहतर साबित किया जिद के दो तरीके हैं एक अच्छे मकसत के लिए और दूसरा गलत मकसत के लिए मैं as usual और सही बात ये है, अच्छे मकसद की बात करता हूँ Patience is needed याद रखिये, सिर्फ जित करने से कुछ नहीं होता साइयम चाहिए Remember one line, what I learned from my father Victory might be worshipped by the fighters But the same victory has always been a slave to the warriors ये आपको decide करना है कि आपको उस victory को अपनी जिंदगी में क्या रखना है उसके लिए कितनी जित करना है और Patience For example, एक दिन में ना कोई सचिंतेंदुलकर बनता है एक दिन में ना कोई Dr. APG अब्दुलकलाम साहब बनता है ना एक दिन में कोई भी आदमी एक दिन में नहीं बनाए उनने अपने सपने देखना सपने देखना बुरा नहीं है दोस्त लेकिन उस सपनों के लिए मेहनत करना बहुत ज़रूरी है जिद क्या है? जिद है कि हसास है दूसरों से बहतर बनने का जिद उस बात से करो ना कि I want to prove myself better किस चीज की जिद की बापा मम्मी ने कुछ नी दिया तो उस चीज की जिद या पैरन्ट्स को जिद होती कि मेरा बेटा में ऐसा ही करेगा सौरी मैं यूध के बारे में बात कर रहा हूं मैं बहुत बड़ा friend हूँ यूध का और मैं हमेशा कहता हूँ ये च्छाती पर देख लो ये, ये और ये ये कौन हैं? ये जिद्धी लोग थे जिनने एक मकसद के लिए एक जिद्धी आज सुभाज बाबू को ले लीजे बहुत बड़े अलग-अलग टॉपिक्स हैं मैं बात करूँगा, लेकिन सिर्फ ये बोल रहा हैं जिद्धी लोग तो जो मेरी च्छाती पर लगे हुए है इनने कुछ जिद्ध की एक अच्छे कारण से और ऐसे ही मैं कुछ modern heroes की बात करता हूँ लेकिन उसके पहले सिर्फ एक definition देंगे what is victory? what is success? हर आदमी के लिए success की मतलब अलग होता है जीत का मतलब अलग होता है जीत याद रखना कभी भी भीक में नहीं मांगी जाती है छीनी जाती है ताकतवर बनो क्योंकि कमजोरों को या तो आशू मिलते हैं या भीक और एक बात याद रखना ताकतवर बनना डोले बनाने से सिक्स पैक एब बनाने से कुछ ताकत नहीं आती है ताकत में होती है दिमाग की जिद जिद दिमाग से होती है बोडी से नहीं होती है बोडी से जिद क्या करोगे अकड़ के चलोगे क्या वो जिद नहीं होती है जिद होती है अपने आपको दूसरों से बहतर साबित करने की याद रखो दूसरों को नीचा दिखाने से जीत नहीं मिलती है अपने आपको महनत करके ट्रेनिंग करके उनसे बहतर करना वो जिद होती है जिद एक अच्छे कारण से हो तो बहुत अच्छी बात है ऐसे पातिकारियों को लोग पागल कहा करते थे याद रखना उनमें इतनी तो दम्ती की रियास का हिस्सा है और आज भी हम जैसे पागलों के लिए खुदा माने जाते हैं मिट्टी के लिए महबत वो भी एक जिद है जो हर सिपाही में होती है वो जिद जरूरी है मेरे यारों क्यो रेकला मलशने भी इस दुन्या में इस देश मे कुछ बड़ा किया इना उसे लोगों ने जिदी कहा है पागल कहा है तो अगर कोई पागल कहे और जिद्धी कहे तो इसको अपने लिए मैडल मानना क्योंकि याद रहना इस पूरे देश में पूरी दुनिया में बहुत कम है जिनको पागलपन की और पागलों की उपादी मिली है लोग अक्सर पूछते हैं कि सर कोई एक ऐसा गुरू मंत्र होता है दोस्त मैं क्या गुरू मंत्र दूंग मैं तोड़ी कोई बाबा हूं लेकिन मेरी खुद की एक सोच है एक समझ है वो ये कि जिद्धी बहुत हूं और वो जिद जरूरी है लेकिन याद रखना जिद कभी भी अपने माबाप से मत करना जिद कभी भी अपनों से मत करना जिद अपने आप से करना वो बात बढ़ी है अटिट्टीवट, everybody has a problem and this will remain the same for each and every individual हमेशा problem सबके लिए सेम है दोस्त आपका attitude उसको different बनाता है मुझे याद बाबुजी बच्पन में हम लोगों को एक कहानी सुनाते थे पानी जब बरसता है न तो पूरी चडियां होती है जो वो अपने लिए घरोंदा दोनती है shelter दोनती है इगल एकलोता है ऐसा होता है गिद जो सा उस बारिश को चीरते हुए उपर जाता है बादलों के उपर बैठता है attitude से अकेला गिद सबसे अलग होता है so the problems are going to be the same but your attitude makes you different उस attitude की बहत फरक है एक example देता हूँ मैं क्रिकेट बिल्कुल कोई ऐसा मेरे लिए कोई बहुत फॉलो नहीं करता हूँ मैं क्रिकेट लेकिन पुराने लोगों को फॉलो किया है example देता हूँ कपिल देव साब सचिन देंदुरकर जी ये legends है ये legends है अब हर चीज पढ़ाई लिखाई नहीं होती है अब ये जित की बात करते है 89 में पाकिस्तान के दिगजों के सामने बैटिंग कर रहे है जिनकी बॉल दिखती नहीं थी सिर्व आवाज आती थी निकलने की अलगने की उस आदमी ने जित की नाक में बॉल लगी हुई थी वकार यूनिस की वो बॉल जिसने नाक तोड़ दी थी सचिन तंदुलकर की 16 साल का छोटा सा बच्चा सचिन रमेश तंदुलकर नीचे गिरा हुआ उस तरफ नवजोट सिंग सिद्दू जो की उस समय बहुत अच्छे फॉर्म में थे 6.3 इंच का आदमी है जिगर वाला आदमी है पंजाबी अंदर से एक आवाज आई नाक तोटी हुई थी उन्हें लगा कि मर गया ये बच्चा आप क्या खेलेगा सभी को ये लगा इमरान खान ने अपने एक इंट्रिव्यू में कहा था कि I thought this boy would not survive more than two three deliveries नाक तोटी खड़ा होता है वो छोटा सा बच्चा नवजोट सिंग सिद्दू साब के कान में एक आवाज आती है और वहां से एक बच्चा बोलता है मैं खेलूंगा Madness for victory वो बच्चा खड़ा होता है वाकार युनिस्ट की एक बॉल पहले नाक तोटी हुई है फड़ चुकी है कॉटन लगा हुआ खड़ा होता है अगली बॉल में दो कदम आगे बढ़ता है और उस पूरी सीरीज का सबसे लंबा छक्का मारता है और उसके बाद बोलता है तुझी बोलता है जिनको समझना है वो समझ गए वो एक डायलोग मारते है वो जित थी वो विक्ट्री की बहुत लेजेंड्स है लेकिन हाँ एक बात बहुत जरूरी है बहुत लोगों ने मुझे बोला कि कुछ ऐसे हैं बेवकूफ बोलता हूँ मैं शायद उनको बेटर वर्ड है उनके लिए जिनने ऐसे लेजेंड जिसको गॉड ऑफ क्रिकेट कहा जाता है उसके बारे में कुछ कहा इवन लटा ताई जिनको सरस्वती का दर्जा है इस देश में मतलब मां का दर्जा दिया जाता है जिनको सच्छे इन तेंदुलकर जैसे जो खुद गॉड है ग्रिकेट के वो खुद आई बोलते हैं मतलब गॉड की विमा ऐसे के बारे में किसी एक कोई लॉड़ा है उसने कुछ कहा आप समझ में नहीं आ रहा हो क्या रियक्ट करूँ क्यूंकि पहली बात तो इतना चोटा नहीं कर सकते हो एन इतनी छूट क्यों मिल रही है समझ में नहीं आ रहा है बट ठीक है आप लेजन्स के बारे में बोल रहे हो I can only say की इनको सदबुद्धी मिले क्योंकि आप जिनके बारे में बोल रहे हैं न जब तुम पैदा हुए थे ये लॉंड़ा 89-90 की बारत होगी इसकी जब ये पैदा हुआ था न उस समय लता दीदी हजारों आने गा चुकी थी और अपने आपको प्रूफ कर चुकी थी जब ये लॉंड़ा पैदा हुआ होगा न उस समय सचिन तेंदुलकर साथ दुनिया के सबसे फास्टेस बॉलर्स को फेस कर रहे थे और चक्के मार रहे थे और जिद कर रहे थे इस देश के लिए कुछ करने की देश के अंदर माहुल खराब क्यों करते हैं बहुत ज्यादा अंदर समलने रही है जवानी तो उनसे बहतर बनके दिखाओ कमेंट मत करो, बहुत छोटी हरका थे ही ये भी important है, patience दो चीज़ें cover करना बहुत ज़रूरी है patience क्या है और rejection क्या है उसको आप कैसे लेते हो, again जो मैंने पहले भी कहा rejection is important क्योंकि जब rejection होता है तो एक कोई जंगजोर देता है दो ही तरीके हैं, कोई थपड मारे दो ही तरीके हैं, पापा थपड पड़ गया ममा थपड पड़ गया, रो और सो जाओ दूसरा तरीका, ट्रेनिंग करो लोट के जाओ, रहप्टा कान की नीचे कंटाब मारो, थपड बोलते हैं जिसको ना, समझ में आ जाएगा अगली बार किसी को मारने के पहले एक हजार बार सोचेगा है, लेकिन इस जिद के लिए ना लला, बैटे बैटे मुबाइल से कुछ नी होने वाला है, इसके लिए ट्रेनिंग करना पड़ती है रोज, ग्राउंड पे जाना पड़ता है आप जिस भी फील्ड में है जित करना बहुत जरूरी है रेजेक्शन इस इंपोर्टेंट, और रेजेक्शन की बाद डिसाटेन मत हो, याद रखना हर किताब में, बड़ी-बड़ी किताबों में यह लिखा है मैं बाबा नी मुझे समझ में नहीं आती किताबे है और अनपड़सा आदमी हूँ, लेकिन हर किताब में एक चीज जरूर लिखी है, जो होता है एक्चे लिए होता है, और प्रेजेंट में जी हो जो हो चुका वो हो चुका यार आगे की बहुत ज्यादा मत सोचो प्रेजेंट में क्या कर सकते हो हम प्रेजेंट में सिर्फ एकी चीज़ कर सकते हैं और वो है ट्रेनिंग करना अपने आपकी आप जिस भी फिल्ड में हो तैयारी तगडी होगी ना तो फिर डर नहीं लगता ह अगर तयारी में कहीं मकारी किये, तो पक्का डरोगे, अब्दुलकलाम साहब, डॉक्टर रेपीज अब्दुलकलाम साहब, मेरे गुरुवों में से एक है, मेरे एक मेंटॉर में से एक है, मेरे आदर्शों में से एक है, उसके बाद आप, लेजंड, हमिदाप बच्चन आपको बता है यह Services Selection Board, SSB, Combined Defense Services Examination, उनमें reject हुए है, CDSE में reject है यह, अब्दुलकलाम साब, जो हैं वो SSB से बाहर किये गए थे, लेकिन उनकी जिद देखिये, उसको सलाम है, उनकी महनत को, उनकी शिद्दत को, वो Army, Navy, Air Force, तीनों के Chief Supreme Commander बने, और उनने उस एज में, 60's में जाके, उनने सुकोई, मिरास, और ऐसे-ऐसे Fighter Jets को उड़ाया, तो उनने एक जिद्द की, उससे बहतर बनने की, सचिंत अंदुलकर साब हो, बड़े-बड़े आप Legends को ले लीजे, याद रखना, Legends एक दिन में नहीं बनता है, और Legends घर में बैठके कोई नहीं बनता है, बाह महसूस करना, कि बहुत पीछे लात पड़ी है, मतलब दो कदम आगे जाएंगे, कोई बात नहीं, दोके बाज हमेशा मिलेंगे जिन्दगी में, लेकिन हम भरोसा करना नहीं छोड़ सकते, सपने कम, महनस ज्यादा, सोचना कम, काम ज्यादा, शिकायतें कम, और शुकरिया ज आदा, आपको बहुत कुछ मिला है, दोस्तों, कम से कम शरीर तो काम करने लाइक मिला है, बस आपको दिमाग ट्रेंड करना है, जिद करना है, और बहुत जल्दी आपको वो चीज, एक बात बहुत छोटी सी है, लेकिन समझने वाली है, अगर दूसरा किसी चीज को पा सकता है, तो आप क्यों नहीं? और ये डायलोग है, कि अगर आप कुछ धिल से करना चाहते हो, तो काप बहुत महनत है, खुद की महनत करो, कापना का बहुत करना है, अपण मदद करना पड़ती है, दूसरा कोई मदद करेगा, नहीं करेगा, किसी को नहीं पता, सपना तुमारा ह तो महनत भी तुमारी होना चाहिए, सपने कम देखना है, महनत ज्यादा करना है, और ये जो लोग कहते हैं न, कि sporting spirit, oh no problem, we came here to play, somebody asked to win, somebody asked to lose, एक मिनट, कुछ नहीं होता है ये सब, सब जीतने आते हैं, और हार जाते हैं तो बाबा बन जाते हैं, कि नहीं नहीं, वो तो क्या ह कि sporting spirit कुछ नहीं होती है, खेल में दो ही चीज़ें होती है, या तो जीत होती है, हार होती है, और अगर तैयारी तगली है न, तो हमें जीतना है, हारने वालों को कोई नहीं पूछता, चांद पर पहला कौन आदमी गया था, सब को याद है, दूसरा कौन गया, किसका याद रखे, पहला बनना बहुत ज़रूरी है, उसके लिए जित बहुत ज़रूरी है, कोई solution नहीं है मेरे पास इसका, कि आपको विट्री कैसे मिले या जित कैसे करें, और कोई मंदर में दर्बार भी नहीं लगा है, या कहीं पर ऐसा दर्बार नहीं लगा है बाबा का, ल कोई भी आके मार नहीं सकता है, यह उसके हाथ में था, है और रहेगा, हम कर्म करेंगे और तगड़ा करम करेंगे, देखते हैं जीत कितनी दूर तक भागती है, सुना है बड़ी खूपसूरत सी है, और अगर खूपसूरत सी है, तो मेरी क्यों नहीं, शिकायत है कम महनत ज् सिर्फ आपको पता है वो चीज कि आप कहां गलत कर रहे हो, किसी दूसरे से मत सॉल्यूशन पूछो, that is within you, find it out, दूड़ो, क्या गलत जा रहा है, बस उस पे काम करो, आप हर चीज में गलत नहीं है, आप एक छोटी सी किसी चीज में गलत हो सकते हैं, मैं भी हूँ यार, इ सीखना शुरू, तो जीतना शुरू, इसलिए सीखने की आदट डालो, जिद करने की आदट डालो, फिर देखते हैं, कितनी दूर भागती हैं, विक्ट्रियम से, never expect anything from anyone, that's the biggest problem, जब हम expect करते हैं, तो तूटती हैं, खुद से expectation बांदो, कि मुझे यहां से यहां ता कितनी मे करना हैं, और उसका result आएगा, और जो चीज मांगे से ना मिले, मैंने पहले भी कहा था, जीत मांगी नहीं जाती है, छीनी जाती है, और छीनने के लिए ताकतवर होना बहुत जरूरी है, वो शहीदे आजम, करतार सिंग सराबा, उन करांतिकारियों की, उदम सिंग साप की कि मांगे से जो मिले ना तुझे को, छीनले तू हक अपना, छीनले तू हक अपना, दूर है क्यों तेरी आँखों से, खुश हाली का सपना, खुश हाली का सपना, तेरी ही गैरत जागे ते, तक दीर भी तेरी जागे, छोड़ दे अपने सर को जुकाना तू गैरों के सामने पगडी समाल ओ जटा पगडी समाल तेरा लुट गिया मान वे पगडी समाल तेरा लुट गिया मान वे पगडी समाल ओ जटा पगडी समाल अपनी इज़त और अपनी फैमिली की इज़त उस सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी किसी को खेलने मत देना उससे दोस्त क्योंकि वो हमारी असली पहचान है जैहिन वंदे मातरम इंकलाब जंदाबाद भारात माता कीजए